YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ। और आज वाला भी जो केक है ये भी मैंने उसी दिन बनाया था सेम टाइमिंग पे, जो मैंने आपको कल वाला केक जो आप सबके साथ शेयर किया था ना, कप वाला। और मुझे आउट ऑफ स्टेशन जाना था जैसे मैंने कहा, और रात को मुझे आना था, तो चारों केक की रात को ही मैंने आइसिंग कर ली थी। सिर्फ डेकोरेशन पार्ट जो है वो मैंने सुबह उठ के की थी पाँच साढ़े पाँच बजे। तो ये रात का शूट है, पहले मैंने उस केक को बनाया, उसके बाद ये बनाया। तो जैसे जैसे केक बना रही थी वैसे वैसे शूट करते जा रही थी। इसके साथ और दो केक है जो आगे वाली वीडियोज़ में आपको दिखाऊंगी, जो वो भी बहुत डिफरेंट बहुत अमेजिंग है। तो मज़ा आ रहा था ऐसे केक्स बनाने में। और ये वाला जो केक है ये भी बहुत ब्यूटीफुल सा केक बनेगा। थोड़ी सी हम फॉन्डेंट डेकोरेशन करेंगे, थोड़े से हम स्टिकर्स लगाएंगे, और इसमें जो हम बहुत अच्छी सी क्यूट सी जो डेकोरेशन करेंगे वो भी बहुत सिंपल है। और ये क्लाइंट को जो केक है ना ये टॉल हाइटेड में चाहिए था, टू के जी का ये हम केक बना रहे हैं अराउंड, और ये क्लाइंट को टॉल हाइट में चाहिए था, तो उसके हिसाब से सारी चीज़ें करेंगे। यहाँ पे Cake tin मैंने कौन सा लिया है ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। केक से रिलेटेड जो मेजरमेंट है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर लीजिएगा। और सेम केक को आप अपने हिसाब से किसी भी शेप एंड साइज़ में रिक्रिएट कर सकते हो। और इसमें जो है डेकोरेशन सिंपल सोबर डेकोरेशन है जो आप सब बना सकते हो और बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी, क्योंकि ये मेकअप थीम पे केक बना रहे हैं जो बहुत ही यूनिक सी बनेगी। क्लाइंट ने मुझे पिंटरेस्ट से कुछ अलग ही डिफरेंस पिक्चर दी थी, तो मैं और ये मुझे लास्ट मोमेंट में, यानी कि तीन केक ऑलरेडी मेरे थे और ये मेरा फोर्थ जो केक का ऑर्डर था, ये मेरी क्लाइंट परमानेंट ही है। तो इनको मैंने कह दिया था कि मैं आउट ऑफ स्टेशन जा रही हूँ, तो जैसा आपने डिज़ाइन मुझे दिया है इसमें फॉन्डेंट वर्क बहुत ज़्यादा है, स्टिकर वर्क जो स्टिकर वर्क था वो भी था, बट फॉन्डेंट वर्क जो था ना वो बहुत ज़्यादा था। तो मैंने क्लाइंट को कह दिया था कि इतना फॉन्डेंट वर्क मैं कर नहीं पाऊँगी इतनी जल्दी, क्योंकि मुझे आउट ऑफ स्टेशन जाना, और अगर मैं फॉन्डेंट वर्क करके भी रखूँ तो मैं अगर अपनी सिस्टर को कहूँगी कि तुम फॉन्डेंट की डेकोरेशन जो है वो लास्ट मोमेंट में कर दो, तो ज़रूरी नहीं कि जिस तरीके से मैं अरेंज करना चाहूँ कि वो अरेंज कर पाए, क्योंकि जो आइडिया मुझे है वो मेरी सिस्टर को नहीं है। तो उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, जितना हो सकता है सेम एज it is, या फिर अपने हिसाब से जैसा तुमको कस्टमाइज़ करना है केक से रिलेटेड जो है, लगभग इस तरीके का केक लगे, थोड़ी ऐसी लुक आए, अपने हिसाब से तुम कर देना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पूरा ट्रस्ट है। तो ये सारी बातें थी। तो बातें करते करते हमने केक की पूरी कटिंग कर ली ब्रेड नाइफ़ के साथ, और यहाँ पे केक बोर्ड भी हमने ले लिया। केक बोर्ड यहाँ पे मैंने बड़ा लिया है, अगर मैं चाहती तो सिक्स जो एट इंच का केक बोर्ड है वो ले सकती थी, क्योंकि सिक्स इंच का हमारा Cake tin था, लेकिन मैंने यहाँ पे बोर्ड बड़ा लिया है ताकि लुक अच्छी आए, और इसकी जो क्वालिटी है बोर्ड की, इसकी वजह से मैंने ये केक बोर्ड यूज़ किया है। यहाँ पे आप चाहो तो ड्रम बोर्ड भी यूज़ कर सकते थे।
साथ में हमारा जो केक है ये बटरस्कॉच फ्लेवर पे है, तो वन बाय वन जैसे हम लेयरिंग करते हैं वैसे ही हम लेयरिंग करेंगे और सारी चीज़ें जो है बस प्रोसेस बाय प्रोसेस करते जाएंगे। और अगर आप देख रहे हो कि किस तरीके से मैं लेयरिंग कर रही हूँ, यहाँ पे क्रीम हमारी जितनी ज़रूरत है हमें उतनी मैंने लगाई है। साइड वाली क्रीम को हम इस तरीके से पैलेट नाइफ़ के साथ अच्छे से रिमूव कर लेते हैं, फिर हम सेकेंड लेयर को लगाते हैं, फिर थर्ड लेयर, फिर फोर्थ लेयर, ऐसे रिपीटेडली हम प्रोसेस को रिपीट करते जाते हैं। और जैसे कि आप सबकी कल कमेंट मुझे आया था कि आपने जो चॉकलेट ऊपर में पोर की है क्या वो हार्ड नहीं हो जाएगी? वो चॉकलेट बिल्कुल भी हार्ड नहीं रहेगी, वो स्टिकी रहेगी, स्टेबल रहेगी, क्योंकि उस पर मैंने अनविप्ड क्रीम जो है वो डाली है एक चम्मच। मैंने जैसे कहा कि एक स्लैब जो मेरे पास चॉकलेट है उसका हाफ पोर्शन मैंने चॉकलेट लिया और एक चम्मच जितना मैंने वहाँ पे क्रीम उसमें डाली और डबल बॉयलर में जैसे हम मेल्ट कर लेते हैं बस वैसे ही मेल्ट की और ठंडा होने के बाद उसमें मैंने थोड़ा सा पिंक कलर डाला और अच्छे से मिक्स करके केक के ऊपर मैंने डाल दिया, तो वो एकदम भी जमेगी नहीं। अगर आप सिंपल चॉकलेट को मेल्ट करके डालोगे तो वो आपकी हार्ड हो जाएगी, बट आप उसमें कोई भी बटर या फिर थोड़ी सी क्रीम अगर आप डालोगे अनविप्ड क्रीम, तो वो कभी भी हार्ड नहीं होगी, वो आपकी स्टिकी और स्टेबल ही रहेगी केक के ऊपर। तो बस ये सारी चीज़ें। और कभी भी आपके डाउट होते तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछा कीजिए, पूरी कोशिश करूँगी कि कमेंट के थ्रू भी या फिर वीडियो के थ्रू भी आप सबके जो डाउट्स हैं वो सारे मैं क्लियर कर सकूँ, ताकि आपको हर एक चीज़ की अच्छी नॉलेज मिल सके और मैं आपको जो चीज़ें भी सिखा रही हूँ केक में आप उस सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप जो है अच्छे से सीख सको, उसे रिक्रिएट कर सको और आपको लगे कि हाँ मैंने अगर कुछ वीडियो में आप सबके साथ शेयर किया तो वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, आपकी काफ़ी हेल्प हुई है। मैं चाहती हूँ कि जो भी चीज़ें मैं सिखाऊँ उनसे आपको जेन्युइनली काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो। ऐसा नहीं कि वीडियो दिखा दी और कुछ चीज़ें जो है वो मैंने कुछ आप लोग को समझाई ना हो अच्छे से, ताकि आप मिसगाइड हो जाओ। तो मेरा ऐसा कुछ भी मोटिव नहीं है। मैं चाहती हूँ कि जो भी चीज़ें आप सबको सिखाऊँ आप अच्छे से उसे गाइड कर पाओ और सीख सको अच्छे से। जो है मैं कौन सी क्रीम यूज़ करती हूँ ये सारी चीज़ें भी मैंने ऑलरेडी आप सबके साथ एक्सप्लेन की है। मैं शुगर सिरप जो है इस्तेमाल नहीं करती हूँ, क्योंकि केक अगर आप देखते हो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है कि मैं शुगर सिरप लगाऊँ। और मेरे क्लाइंट को जो है ना बहुत ज़्यादा मीठा केक पसंद नहीं आता, तो इसलिए सारी चीज़ें मैं उनके टेस्ट के हिसाब से बनाती हूँ। मुझे कभी भी शुगर सिरप लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप लगाते हो तो आप जो है लगा सकते हो। बस इस तरीके से हमने पूरी लेयरिंग करके अगर आप देख रहे हो पूरा केक हमने कंप्लीट कर लिया। और सेंटर पे यहाँ पे हमने लगा दिया ये वुडन टॉवल, जो काफ़ी ज़रूरी था लगाना, हमें यहाँ पे लगा दिया ताकि केक हमारा अच्छे से स्टेबल रहे। और अब जो है केक की पूरी हम करेंगे अच्छे से क्रीम के साथ आइसिंग। तो वाइट कलर की यहाँ पे हमने क्रीम ली। अगर आप चाहो ना तो हल्की सी एकदम बेबी पिंक क्रीम कलर भी बना सकते हो, यानी कि क्रीम में आप वन ड्रॉप या टू ड्रॉप जितना थोड़ा सा कलर डाल दो और एकदम लाइट शेड की या पिंक कलर की क्रीम बना सकते हो, जो भी बहुत अच्छी लगेगी। बट मुझे वाइट चाहिए था क्योंकि इस पर जो डेकोरेशन थी वो थोड़ी डिफरेंट ही थी। तो इसलिए क्रीम को एकदम अच्छे से हम कोट कर देंगे ताकि कोई भी ब्रेड क्रम्स ना दिखे हमारे केक के। केक हमारा एकदम अच्छे से फिनिशिंग लुक में आए। और इस वाले केक को मैंने रात को ही अच्छे से आइसिंग कर रहा था और आइसिंग करने के बाद जो है इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी आराम से सेट होने के लिए। फिर सुबह मैं पाँच पाँच साढ़े पाँच बजे जाके वन बाई वन सारे केक्स की जो है वो मैं अच्छे से डेकोरेशन करना स्टार्ट करूँगी और सारे केक्स की जैसे फ़ोटोशूट करते हैं, वीडियोज़ बनाते हैं, वो सारी चीज़ें करेंगे। तो अच्छे से क्रीम को हम यहाँ पे चारों तरफ से हम अच्छे से लगाएंगे। और क्रीम को किस तरीके से व्हिप्ड करना है इसकी भी जो रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, बहुत सिंपल सा तरीका है, सिंपल से तरीके के साथ मैंने सारी चीज़ें आप सबको बताई है। अगर आप देखोगे तो आपको काफ़ी हेल्प होगी। तो यहाँ पे ये पार्ट मुझसे स्किप हो गया था। अच्छे से केक की हमने आइसिंग करके साइड वाली एजेस को क्लीन किया और ऊपर में हमने स्विल्स के डिज़ाइन बना लिए। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो पिंक कलर के छोटे छोटे लिप्स के मेरे पास कटआउट हैं। इसे हम केक्स के चारों तरफ लगाएंगे अच्छे से, थोड़े थोड़े डिस्टेंस में लगाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं लगाएंगे। तो जितने हमें ज़रूरत है उतने, ये मेरे ख्याल से आपसे छः सात मेरे पास थे तो इसे हम लगा देंगे। और ये ज़्यादा नहीं, टू इंच जितना इनका साइज़ था। अगर आपको साइज़ की कोई प्रॉब्लम हो, अगर आपको कभी भी ऐसे केक को रिक्रिएट करना हो तो साइज़ जो ये लिप्स का है टू इंच जितना था। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे हमें ज़रूरत है वहाँ पे इसे हम लगाएंगे। और अगर आपको पीछे से साउंड थोड़ा बहुत सुन रहा होगा तो आज ही मैं इस वीडियो को एडिट कर रही हूँ और आज छठ पूजा है। आप सबको छठ पूजा की बहुत सारी जो है अच्छी अच्छी विशेष कि सबका छठ पूजा बहुत अच्छे से जाए। और पीछे साउंड काफ़ी ज़्यादा बज रहा है तो उसकी वजह से मे बी आपको वीडियो में थोड़ा बहुत साउंड आए, तो आप प्लीज़ मैनेज कर लेना, क्योंकि वीडियो जो है मैं आज एडिट कर रही हूँ काफ़ी टाइम के बाद, तो इसलिए। तो अच्छे से यहाँ पे लगाएंगे। और यहाँ पे फ्रंट पे हमने स्पेस छोड़ दी थी थोड़ी सी, ये बर्थडे टैग के लिए इसकी स्टिक को हमने निकाल दिया, फ्रंट पार्ट पे इस तरीके से लगा दिया। और साथ में इसकी जो डेकोरेशन है, मेरे पास जो स्टिकर्स है वो हम करेंगे। और मैं आपको कुछ यहाँ पे जो मैंने फॉन्डेंट के थोड़े से बनाए ना डेकोरेशन पार्ट वो दिखा दूँगी, जो बहुत सिंपल है, आप सब बना सकते हो। इसे बनाने के बाद मैंने बॉक्स में रख दिया था रात भर, रात को ही बना लिया था। और सुबह मैंने अपनी सिस्टर को बोला था कि इसे तुम बस लगा देना जैसे मैंने स्टिक लगाई है वैसे ही। तो जो मैं आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगी। बाकी ये केक जो है हमारा यहाँ तक पूरा कंप्लीट है, कुछ कुछ चीज़ें जो है आगे हम करेंगे, जो थोड़ी बहुत डेकोरेशन पार्ट्स है वो सारी चीज़ें जो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये साथ में एक बैग था, इसकी भी स्टिक लगा ली। और ये फॉन्डेंट की सिर्फ तीन चीज़ें मैंने बनाई थी जो मुझे लगानी थी। और ये केक की जो है पूरी ओवरऑल लुक है, सारी चीज़ें मैं करके गई थी सुबह, ये सारी चीज़ें मैंने लगा दी थी। कुछ फॉक्स बॉल्स थे, ये सब चीज़ें थी। सिर्फ यहाँ पे फॉन्डेंट की जो मैंने नेल पेंट और लिपस्टिक लगाई थी वो अपनी सिस्टर को बता दिया था इस तरीके से लगाना है, तो वो लगा देगी। बाकी यहाँ पर जितना हो सका ओवरऑल लुक मैंने आपको सारी दिखाई है।
ये केक भी जो था सेल्फ पिकअप केक था, कोई भी इसके डिलीवरी चार्जेस नहीं है। तो सेल्फ पिकअप केक के साथ का जो प्राइस था ये मैंने फिफ्टीन हंड्रेड लिया था। आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा कम जैसा है वैसा चार्ज कर सकते हो। बाकी I hope कि आज का केक डिज़ाइन आप सबको पसंद आए, क्योंकि क्लाइंट को बहुत पसंद आया और जैसे उन्हें केक मिला और उन्होंने ओपन किया तो बहुत ज़्यादा खुश हो गई कि जितना सोचा था आपने उससे बेस्ट करके दिया है अपने हिसाब से। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.